जी हाँ गाइज, ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने मुझसे ये सवाल पूछा है कि सर December का साइकिल आखिर होगा कब, होगा भी या नहीं होगा, क्योंकि अब हम नवंबर में खड़े हैं। आप नवंबर 7 या 8 को ये वीडियो देख रहे होंगे और बहुत ज्यादा बच्चों के मन में ये क्यूरियोसिटी है, है ना, बहुत ज्यादा बच्चे एंशियस हैं ये जानने के लिए कि एग्जाम होगा भी या नहीं, और अगर होगा तो कब होगा। तो गाइज इन्हीं सब सवालों के जवाब मैं यहां पर लेकर आया हूं और मैं आपसे वीडियो शुरू करने से पहले यह कह दूं कि आपकी पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए, आपका जो मेहनत है उसको रोकना मत, क्योंकि बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आने वाला जो अटेम्प्ट होगा, जो ये अटेम्प्ट है December का, उसके बाद जो जून में अटेम्प्ट होगा, क्योंकि बहुत लंबा समय मिलेगा जून के अटेम्प्ट के लिए, तकरीबन 4 से 5 महीने मिलेंगे, तो ऐसी पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि शायद कुछ बड़े-बड़े चेंजेस आपको देखने को मिले। तो बड़े-बड़े चेंजेस को अगर आपने नहीं देखना है उससे पहले ही ये एग्जाम क्लियर कर लो। December का attempt is the golden opportunity for those who really want to crack the exam in this attempt only, क्योंकि आने वाले टाइम में क्या होगा, अटेम्प्ट जो है लिमिटेड हो जाएंगे, किस तरीके से आगे फैकल्टी रिक्रूटमेंट होगा अगर आप UGC NET कर लेते हैं, क्या आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, वो जून में जा सकता है शायद। December में आपको पूरा का पूरा चांस है कि इसी बार अपना एग्जाम क्रैक कर लीजिए। अब बारी आती है कि आखिर आपका एग्जाम होगा कब, तो इसको एक तरीके से समझते हैं कि आप अभी कहां खड़े हैं। आप अभी खड़े हैं, अगर आपने ये वीडियो देखी है तो तकरीबन तकरीबन हम मान लेते हैं कि आप सेवेंथ नवंबर पे खड़े हैं, राइट। जब आप सेवेंथ नवंबर पे खड़े हैं तो हमेशा हमेशा एग्जाम से 2 महीना पहले, हमेशा एग्जाम से 2 महीना पहले आपका नोटिफिकेशन आपको मिलता है, उसके बाद आपके फॉर्म फिलिंग होती है, और अगर कभी पहले मिल भी जाए तो भी उसमें चांसेस ऐसे होते हैं कि वो स्ट्रेच कर दिया जाता है, तो तकरीबन आपको 2 महीने तो मिलते ही हैं। तो अगर मैं 7 नवंबर अगर अभी भी एग्जाम का नोटिफिकेशन आउट होता है तो 2 महीने यानी कि 7 जनवरी तक आपके साथ ये पॉसिबिलिटी बनती है कि आपका एग्जाम January में तो जाएगा ही जाएगा, इस बात की पूरी पॉसिबिलिटी है। तो पहला चीज आपने ये देखा कि 2 मंथ प्रायर है ना, 2 मंथ बिफोर आपको जो है नोटिफिकेशन मिलता है। अगर नोटिफिकेशन आज भी आ जाए 7 नवंबर या 8 या 10 तक भी आ जाए तो 10 जनवरी तक तो आपका एग्जाम होना ही चाहिए, पहला रीजन। दूसरा रीजन ये कहते हैं, है ना, दूसरा रीजन ये कहते हैं कि अगर January तक एग्जाम जा सकता है, इसकी दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, अगर December में बाई चांस, December में बाई चांस अगर आपका नोटिफिकेशन आता है या कुछ भी ऐसा होता है तो वो आगे तक जाएगा ही जाएगा, क्योंकि फिर December में आपको पता है कि फेस्टिवल शुरू हो जाते हैं, है ना, December is a month of festival, फिर वहां पे आप क्रिसमस देखेंगे, आप न्यू ईयर देखेंगे, तो ये सारी की सारी चीजें होंगी। तो यहां पर पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि अगेन दूसरी चीज January तक ही आपका अटेम्प्ट जाएगा। अब January कब तक, तो जो मेरी कैलकुलेशन कहती है, जो मेरी समझ कहती है, आपको तकरीबन तकरीबन January एंड तक, है ना, January एंड तक आप सारी की सारी चीजों से क्लियर हो पाएंगे। मे बी नोटिफिकेशन आ चुकी हो, मे बी आपके एग्जाम की डेट आ चुकी हो, तो अभी भी आपके पास 2 महीने बाकी हैं, ओके, 2 से 1.5 महीना बाकी है।
तो मेरी आपसे बस यही रिक्वेस्ट है कि आप पढ़ाई को जारी रखिएगा, है ना, पढ़ाई को जारी रखिएगा। Negative marking, number of attempts, ये अगली बार के लिए छोड़ देते हैं, अगली बार देख लेंगे कि क्या होगा क्या नहीं होगा जून में, या सिलेबस चेंज या कुछ भी, है ना, तो उसके ऊपर हम फोकस बाद में कर लेंगे। अभी फोकस है कि पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए। पढ़ाई अगर रुक जाएगी ना तो ये दो महीने कब दो दिन में बदल जाएंगे और फिर आपको लगेगा कि टाइम और ज्यादा मिलना चाहिए था। तो ऐसा नहीं करना है। अगर आप सच में एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं और इसी बार क्रैक करना चाहते हैं, हमारे कोर्सेज भी चल रहे हैं और हमारी लाइव, अ, लाइव और फ्री क्लासेस भी चल रही है। मेरी फ्री क्लासेस जो होती है ना गाइस, हर ट्यूसडे, हर थर्सडे और हर सैटरडे दोपहर को चलती है भाई दो बजे। हर ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे दोपहर को दो बजे यहां पर आपको मिलता है कंटेंट, है ना, कंटेंट यानी कि थ्योरी प्लस में क्वेश्चंस जो कि आपके UGC NET exam को क्रैक करने में आपकी बहुत ज्यादा मदद करेंगे। बिल्कुल वही क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम में आए हैं और आगे भी आएंगे। तो एग्जाम का जो ये जो साइकिल है January तक जाने की इसकी उम्मीद है, है ना, January या फेब शुरू तक आपका ये सारा का सारा मामला निपट जाएगा, आपका एग्जाम भी हो जाएगा। सारी चीजें मिलाकर मैं कह रहा हूं January एंड या फरवरी फर्स्ट वीक तक हो जाना चाहिए। पहले हो जाए बहुत अच्छी बात है, है ना, लेकिन लेट होना लाजमी है क्योंकि आपने देखी सारी चीजें। और फ्री कंटेंट अवेलेबल है यूट्यूब के ऊपर, ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे दोपहर को दो बजे मेरी क्लास होती है। कंटेंट और क्वेश्चंस आपको भर भर के मिलने वाले हैं, तो बिल्कुल भी देरी मत कीजिएगा, है ना, मेरे साथ इसी प्रकार जुड़े रहिएगा ताकि मैं आपको ऐसा ही और बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट आपके सामने रख सकूं। Thank you so very much. परेशान मत होइए, समय बहुत है, मेहनत कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, मॉक टेस्ट लगाइए, प्रीवियस ईयर पेपर्स लगाइए, जितनी मेहनत कर सकते हैं करिए, क्योंकि December का अटेम्प्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। Thank you so much guys, जल्दी मिल रहा हूं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए ध्यान पढ़ाई पर ही रहना चाहिए। Thank you so much.